क्या आप कभी सोचे हैं एरेजर पेंसिल के लिखे हुए को मिटाती कैसे और मिटाते मिटाते खुद काली क्यों हो जाती चलिए जानते हैं इससे पहले हमारे चैनल को सबस्क्राइब कर दीजिए पैंसिल का वा काला काला हिस्सा जिसका इस्तुमाल हम लोग paper पर लिखने के लिए करते हैं वग्रेफाइड का बना होता है और ग्रेफाइड पर carbon का layer बिल्कुल वैसे ही होता है जैसे एक bread के उपर दुसरा bread रखा हुआ होता है तो जब आप pencil से paper के उपर लिखते हैं तो pencil का graphite paper के उपर deposit हो जाता है और वह लिखा हुआ दिखाई देता है जब आप लिखे हुए को मिटाने के लिए eraser से घिसते हैं तब heat generate होती है और इस heat के वज़ा से eraser का जो material होता है वह गरम होकर चिपचिपा हो जाता है अब जैसे ही rubber paper के deposit graphite के contact में आता है तो graphite paper को छोड़कर eraser में चिपिक जाता है इसलिए eraser काली हो जाती है या आप भी कभी मिटाते मिटाते paper फड़े